Dera सच्चा सौदा में बैठकर खुद को भगवान बताने वाले उस शैतान का क्या हशर हुआ देश दुनिया ने देख लिया है। अब और नई चीज़ें सामने आ रही हैं और सबसे पहले मैं आपको बताऊं, हमारे साथ एक पीड़ित परिवार है। उस डेरे के प्रति जो श्रद्धा रखता था, जिन्होंने बहुत कुछ उस डेरे को दिया, लेकिन डेरे के जो कारनामे सामने आए हैं उसको देखकर वो लोग उस पीड़ित परिवार को जो फैसला है उससे कितनी राहत मिली है, बात करते हैं एक पीड़ित परिवार से। सबसे पहले आप बताओ जी, जो ये फैसला आया है लंबे समय 18 साल के इंतज़ार के बाद ये जो फैसला आया है, क्या प्रतिक्रिया आपकी?
देखिए, ये तो समाज मतलब जो भी सामाजिक इंसान हैं, इस परिवार को तो खुशी है, इस समाज को भी खुशी है, और जो जिन लोगों के अच्छे विचार हैं उनको भी खुशी है, और एक आम आदमी का, आम इंसान का न्याय प्रणाली में विश्वास बढ़ा है, और जो कल न्याय इस परिवार को मिला है उससे परिवार भी खुश है और समाज भी खुश है। और मैं तो एक ही अपील करूँगा, जो भी हमारा समाज है, हमारे भाई बंधु बहनें हैं, उन्होंने जहाँ भी जाएं, परमात्मा ने उनको आंखें भी दी हैं, दिमाग भी दिया है, जहाँ भी भक्ति करें सोच समझ कर भक्ति करें। इस इस बाबा ने जो कोई अच्छे संत हैं उनको भी दूसरी नज़रों से समाज को देखने पे मजबूर कर दिया है। इस पाखंडी बाबा का जो कल फैसला आने के बाद असर हुआ है, इसका समाज में एक अच्छा संदेश आएगा और लोगों की जो भावनाएं का इसने जो कत्ल किया है उससे समाज में यही संदेश आएगा, अगर भाई अपना काम धंधा करो और अच्छे विचार रखो।
इस पूरे मामले में जैसे 18 साल तक ये मुकदमा चला, आपके अलावा और भी पीड़ित बहुत लोग हैं जिन्होंने आप बहुत प्रताड़ित और पीड़ित रहे हो। इन 18 साल में जो लड़ाई आपने कानूनी तौर पे लड़ी, एक ताकतवर शक्ति के खिलाफ जिसको पॉलिटिकल संरक्षण भी था, समर्थन भी था, जहां नतमस्तक होते थे बड़े बड़े नेता, उसको ढहाने में इस दौरान कितनी चुनौतियों का सामना पड़ा, क्या क्या समस्याएं आपके सामने आई, किस तरीके से आपने उन पर पार पाया, उन समस्याओं से, उन चुनौतियों से?
जितनी चुनौतियाँ हैं आज तो ये समाज और पत्रकार बंधु सभी मतलब इस बात को सबके दिल और जान में है, अब सबको ये अपने आप महसूस हो रहा है अब कितनी चुनौतियाँ आई होंगी इस परिवार में, ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। अब ये तो सभी महसूस कर रहे हैं अब इस परिवार को बहुत चुनौतियों का सामना करना पड़ा।
इतने टाइम आपने लड़ाई लड़ी, जब आप कोर्ट में गए, वकीलों को आपने बताया होगा, केस स्टडी किया होगा, डेरे के बारे में क्या क्या चीज़ें आपत्तिजनक जो आपको लगा कि बहुत ज़्यादा गलत हो रहा था, आपको पता था लेकिन आपके पास विकल्प कोई नहीं था सिवाय कोर्ट पे भरोसा करने की, कोर्ट में लड़ाई लड़ने की, क्या उस उस डेरे के बारे में क्या क्या गलत चीज़ें जो सामने आई?
ये सब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। आप न्यूज़पेपर में और सरकार के सामने और कोर्ट के सामने सब कुछ आ चुका है और हमें न्याय मिल चुका है, इससे हम खुश हैं।
दूसरी बात यह, जैसे इस दौरान कुछ सज्जन लोग भी हैं, जैसे आपने लड़ाई लड़ी, बहुत सारे लोगों की हमदर्दी आपके साथ रही होगी, जिन लोगों ने आपको कोऑपरेट किया, आपकी मदद की, वो चाहते थे इस तरह के गलत मैसेज समाज में इस तरह के काम नहीं होने चाहिए, कुछ उन लोगों का नाम लें जिन्होंने वो आपकी वाकई मदद करी और जिनको श्रेय जाना चाहिए, ताकि दूसरों को भी प्रेरणा मिले कि अच्छा काम करोगे तो नतीजा अच्छा ही मिलेगा।
कुछ लोग संघर्ष करते हुए अपने जीवन में बिखर जाते हैं। हम अपने रिश्तेदार, भाईचारा, अपने संबंध से और सामाजिक लोगों से और सामाजिक संस्थाओं से मिलकर ये सब लड़ाई लड़ी और हम इस पाप के खिलाफ लड़ाई लड़कर निखर कर आए हैं और न्यायालय को मैं सलाम करता हूँ और हमारे संविधान में न्यायालय का जो मजबूत पक्ष है वो हमेशा मजबूत बना ही रहेगा।
इस पूरे अत्याचार के खिलाफ आपके एक बुजुर्ग ने लड़ाई लड़ी, मतलब बताते हैं कि पैरालाइज हो गया उनको, उसके बाद भी मतलब बुजुर्ग वो कोर्ट कचहरी जाता रहा, उम्मीद थी उसको न्याय मिलेगा, आ, लेकिन भगवान ने शायद उनको मंजूर नहीं था, एक साल पहले ही उनकी मौत हुई है। आपको लगता है उनकी आत्मा को भी अब शांति मिल रही होगी कि इस धरती पे न्याय है?
बिल्कुल, एकदम पूर्ण रूप से एहसास है हमारे सारे परिवार को भी है, खुशी महसूस कर रहे हैं और हमारे बड़े बुजुर्गों को भी उनकी आत्मा को शांति मिलेगी निश्चित तौर पर।
ये जो फैसला है, आपके परिवार के कुछ लोग, क्योंकि डेरे की चीज़ें जो बाहर आ रही हैं, आपके परिवार के लोग ही कह रहे हैं कल जो सिरसा में गाड़ी जली है, इस तरह की आशंका है कि उसमें बहुत सारे सबूत डेरे के लोगों ने गाड़ी जलाई, उसमें कोई ऐसे आपत्तिजनक सबूत थे जो कानून कोर्ट के हाथ लगते तो उनकी मुश्किलें बढ़ती, तो आप लोग डिमांड करे थे कि इसकी जांच होनी चाहिए, जो गाड़ी जलाई गई उसमें शायद सबूत थे कुछ।
बिल्कुल बिल्कुल, ये जो सरकार ने इसमें लेट किया है, बल्कि थोड़ा सा डेरे का सर्च वारंट होना चाहिए था, सारी गाड़ियाँ कब्जे में होनी चाहिए थी। उन्होंने जो कल ये गाड़ी चलाई है, कम से कम लेक्सस गाड़ी थी ये, डेढ़ करोड़ रुपए इसकी बाज़ार में कीमत है, तो ऐसे तो उन्होंने जला नहीं दी है। इसमें ज़रूर कोई ना कोई ऐसे सबूत होंगे जो उन्होंने नष्ट कर दिए हैं। तो सरकार इसमें लेट कर रही है ये, बल्कि इसके सर्च वारंट देके जल्दी से जल्दी सारे कार्रवाई करनी चाहिए।
अच्छा, इस सारी लड़ाई में जैसे बहुत सारे लोग भी आगे आए हैं लड़ाई में, अच्छे लोग हैं जो चाहते थे कि न्याय मिलना चाहिए, बाबे का अंजाम उसको पहुंचना चाहिए। बाबा अब जेल में चला गया, बीस साल की इतनी सख्त सज़ा शायद ही कभी न्याय के इतिहास में हुई हो। आपको लगता है अब लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है, जो प्रताड़ित लोग हैं वो खुल के सामने आए, अब उनको बताना चाहिए कि उनके साथ क्या क्या हुआ, मतलब डर अब एक तरह से ख़त्म होना चाहिए।
बिल्कुल, जो हमारी न्यायपालिका ने जो इतना बढ़िया न्याय किया है, इससे डर वैसे ही ख़त्म हो जाता है। और हम न्यायपालिका को सल्यूट करना चाहते हैं, जज साहब को सल्यूट करना चाहते हैं, इतना बढ़िया जजमेंट दिया उन्होंने, तो डर की तो बात ही ख़त्म हो गई। अब डर कहाँ, किस चीज़ का डर है?
पीड़ित परिवार को इस चीज़ का एहसास है कि न्याय और कानून जो है वो खाली दिखता ही नहीं, वो मिलता भी है और इस परिवार को ये न्याय मिला है। अब उम्मीद की जा रही है कि और जो प्रताड़ित लोग हैं जिनके साथ बहुत ख़राब काम हुआ है, बहुत मतलब उनसे अन्याय हुआ है, उनको प्रताड़ित किया गया है, उनको भी न्याय मिलना चाहिए जो भी मुकदमे बाबा के खिलाफ अभी हैं। लिहाजा एक शहंशाह, कल का जो शहंशाह आज कैदी नंबर 1997 है, कहते हैं स्वर्ग और नर्क यही है, स्वर्ग बाबा ने देख लिया, अब नर्क की बारी है। कैमरामैन धर्मवीर के साथ देवेंद्र कथूरिया, टोटल न्यूज़।